अखरोट को तोड़ने के तीन आसान तरीके। अखरोट भी एक ऐसा ड्राई फ्रूट है जो सर्दियों के मौसम में सेहत को ढेरों फायदे पहुंचाता है। खासतौर पर शरीर को गर्माहट पहुंचाने के लिए अखरोट सबसे अच्छा विकल्प माना गया है। सेहत को लाभ पहुंचाते हैं। अखरोट ओमेगा तीन का सबसे अच्छा सोर्स होता है। ये डायबिटीज में तो फायदेमंद है ही, साथ ही इससे कब्ज भी दूर हो जाती है। इतना ही नहीं, अखरोट के नियमित सेवन से शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा भी नियंत्रित रहती है। इसलिए दिल की सेहत के लिए अखरोट किसी वरदान से कम नहीं है। अखरोट के सेवन से हड्डियां भी मजबूत रहती हैं। शरीर को इतने सारे फायदे पहुंचाने वाले अखरोट का स्वाद भी बहुत अच्छा होता है, मगर इसे खाने के लिए थोड़ी मेहनत करने की जरूरत पड़ती है क्योंकि इसकी शेल बहुत ही मजबूत होती है और इसे तोड़ना आसान नहीं होता है। कई बार लोग अखरोट को तोड़ने में लगने वाली मेहनत से बचने के चक्कर में अखरोट को अपनी डाइट का हिस्सा ही नहीं बनाते हैं। यदि आप भी ऐसा करते हैं तो चलिए आज हम आपको अखरोट को तोड़ने के कुछ आसान तरीके बताएंगे, जिनकी मदद से न केवल आप आसानी से अखरोट को तोड़ सकते हैं बल्कि उसकी गिरी को शेल से साबुत बाहर निकाल सकते हैं। नंबर एक, चाकू की मदद लें। अमूमन लोग अखरोट को तोड़ने के लिए दरवाजों के किनारों या फिर हथौड़े का इस्तेमाल करते हैं,
मगर ऐसा करने पर अखरोट की गिरी भी प्रभावित होती है और चूर चूर हो जाती है। यदि आप चाहते हैं कि अखरोट की गिरी शेल से साबुत निकले तो आपको चाकू की मदद लेनी चाहिए। इसके लिए आपको अखरोट के दोनों जोड़ों के सिरों को देखना होगा। आपको अखरोट के एक सिरे पर छेद नजर आएगा। इस छेद में चाकू की नोक को डालें और उसे थोड़ा घुमा लें। ऐसा करने पर अखरोट की शेल टूटने लगेगी, जिससे आप आसानी से अखरोट को तोड़कर उसके अंदर की गिरी को निकाल सकते हैं। ऐसा करने में आपको समय और मेहनत दोनों ही कम लगेगी।
नंबर दो, पानी में भिगो दे। अखरोट की शेल को आसानी से तोड़ने के लिए आप उसे रात में पानी में भिगो दें और सुबह पानी से निकाल लें। ऐसा करने पर अखरोट की शेल मुलायम पड़ जाती है और उसे हाथों से ही आसानी से तोड़ा जा सकता है। वैसे इस तरीके को यदि आप गर्मियों के मौसम में अपनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि पानी में अखरोट को भिगोने पर उसकी गर्माहट कम हो जाती है। ऐसे में सर्दियों के मौसम में ये तरीका अपनाने पर आपको अखरोट में मौजूद गर्माहट पहुंचाने वाले तत्वों से समझौता करना पड़ेगा। नंबर तीन, हाथ से तोड़ने की ट्रिक। अखरोट को हाथों से भी तोड़ा जा सकता है, मगर इसकी एक ट्रिक होती है। हाथों से अखरोट को तोड़ने के लिए दो अखरोटों को एक साथ हाथों में लें और दोनों के किनारों को एक दूसरे से दबाएं। ऐसा करने से दोनों अखरोट आसानी से टूट जाएंगे, मगर आप ऐसा तब कर सकते हैं जब अखरोट की शेल थोड़ी मुलायम हो। यदि आपके अखरोट की शेल हार्ड होगी तो उसे इस विधि से तोड़ पाना मुश्किल हो सकता है। इन टिप्स और ट्रिक्स को जरूर ध्यान में रखें। यदि आपको ये टिप्स पसंद आई हो तो इसे शेयर और लाइक जरूर करें।